हेलो Friends, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Gardening Passion में। मैं हूं शाहिद और आज हम बात करने वाले हैं Chinese orange के बारे में। आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने orange के प्लांट को किस तरीके से हरा भरा रख सकते हैं, किस तरीके से जो है आप अपने फूल को बचा सकते हैं झड़ने से, और भी काफ़ी सारे tips आपको देंगे जो आपके प्लांट के लिए काफ़ी ज़्यादा helpful होंगे। तो आप Is video को end तक देखिएगा और जो भी आपको जानकारी इस प्लांट से रिगार्डिंग आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और बात करते हैं orange plant के बारे में। देखिए, मेरे पास ये orange का प्लांट है और लगभग तीन महीने हो चुके हैं इस प्लांट को लगाए हुए और काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रहा है ये प्लांट। इस पर जितना भी फूल आया था सारा का सारा फूल जो है फल में कन्वर्ट हो चुका है, एक भी फूल झड़ा नहीं है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी इस पर जो है फ्रूटिंग हुई है। इसके जो फल का साइज़ है वो देखिए, अभी इसका जो साइज़ है फल का अभी थोड़ा और बढ़ेगा, लगभग जो नींबू है नींबू के साइज़ का हो जाएगा ये। और इसका जो कलर है वो धीरे-धीरे पीला होने लगा है, आप देख सकते हैं। कुछ फल जो है पकने भी लगे हैं। धीरे-धीरे इसका जो कलर है देखिए चेंज हो रहा है, हल्का गोल्डन हो चुका है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस प्लांट पर हमेशा फल रहते हैं, इस पर हमेशा जो है फूल आते रहेंगे, फल भी लगे होंगे और कुछ फल पके हुए भी लगे होंगे इस पर। देखिए, मैंने भी आपको दिखाया था, एक जो फल है हमारे इस पर लगा हुआ वो पीला हल्का हल्का होने लगा है और जो है इस पर फूल भी लगा हुआ है देखिए आप। और जो है काफ़ी छोटे छोटे इस पर जो है orange अभी लगे हुए हैं। तो हमेशा इस पर फल रहता है, इसको आप लगाएं, काफ़ी अच्छा प्लांट है ये। देखिए कितने सारे फल हैं इस पर, आप देख सकते हैं। इसको आप गार्डन में लगाना चाहें तो गार्डन में लगा सकते हैं, गमले में लगाना चाहें तो गमले में लगा सकते हैं। हमने इसको गमले में लगाया है, आप देखिए गमले में आसानी से हो जाता है। आप भी चाहते हैं कि आपके प्लांट का जो फूल है वो झड़े ना, तो आप एक काम करिएगा, मैं इसमें जो है लगभग बीस दिन में एक बार जो किचन में खाने का सोडा होता है वो आप खाने का सोडा लीजिए एक चम्मच और उसको एक लीटर पानी में घोल लीजिए और उस घोल को जो है इस पर स्प्रे करिए। अगर आप इस पर स्प्रे करेंगे तो आपके जो प्लांट पर अगर कीड़े भी हैं तो वो कीड़े ख़त्म हो जाएंगे और इसका जो फूल है वो बिल्कुल नहीं झड़ेगा, सारा का सारा फूल जो है फल में कन्वर्ट हो जाएगा।
मैंने ऐसा ही कर किया है इसमें। मैं लगभग बीस दिन में एक बार इस पर जो है जो सोडा है उसका घोल स्प्रे करता हूँ इस पर, तभी ये इतनी अच्छी ग्रोथ कर रहा है हमारा प्लांट। और इसकी मिट्टी देखिए, इसकी मिट्टी में मैंने जो मूंगफली के छिलके होते हैं वो मैंने डाल रखे हैं। आप भी ऐसा करें, आपके पास अगर छिलके हैं मूंगफली के तो उसे फेंकें ना, बल्कि उसको कूट कर उसका चूरा बनाकर इसकी मिट्टी में मिक्स कर सकते हैं। ये एक फर्टिलाइज़र का ही काम करता है। काफ़ी अच्छी ग्रोथ होती है अगर आप मिट्टी में इसको मिला देंगे तो प्लांट काफ़ी अच्छी ग्रोथ करता है। मेरे भी इस प्लांट पर एक दो कीड़े लग गए थे तो मैंने वही किया, मैंने जो खाने का सोडा है उसका घोल बना के इस पर स्प्रे किया और अब बिल्कुल भी एक भी कीड़ा नहीं है इस पर और काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रहा है। आप देख सकते हैं एक भी पत्ता जो है इस पर कटा हुआ नहीं है। बस कुछ नहीं करना है, जो मैंने आपको बताया है वैसा आप करेंगे तो आपका प्लांट काफ़ी अच्छी ग्रोथ करेगा और आपके जो फूल हैं प्लांट के वो कभी नहीं झड़ेंगे। तो दोस्तों कैसा लगा आज का हमारा वीडियो? अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें। Thank you for watching.